Hey everyone, welcome back. आज की वीडियो उन व्यूअर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि एक नई टीवी लेना चाहते हैं और स्पेशली सोनी ब्रांड की टीवी लेना चाहते हैं, because इस समय सोनी के सभी टीवीज पर आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। यूजुअली Premium Brands की तरफ से हमें डिस्काउंट्स तो बहुत ही कम देखने मिलते हैं, सिर्फ और सिर्फ सेल्स में ही इनके प्राइसेस ड्रॉप होते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि अभी फिलहाल कोई भी सेल नहीं चल रही है और इसके बावजूद भी हमें काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देखने मिल रहा है। इनफैक्ट कुछ टीवीज पर जो प्राइसिंग है वो सेल से भी ज़्यादा ड्रॉप हुई है, तो मतलब सेल से भी ज़्यादा अच्छी डील आपको अभी मिल रही है। तो इसलिए कह रहा हूं मेरे हिसाब से ये बिल्कुल सही टाइम है अगर आप सोनी की टीवी बाय करना चाहते हैं एक बेस्ट प्राइस पॉइंट में। तो आज इस वीडियो में मैं आपको 32 इंच से लेकर 65 इंच तक के कुछ बेस्ट टीवीज रिकमेंड करने वाला हूं जिनकी पिक्चर क्वालिटी भी अच्छी है और इन पर आपको डिस्काउंट भी मिल रहा है, और साथ ही साथ कैसे आप और भी एडिशनल डिस्काउंट पा सकते हैं बिना किसी कार्ड के, इसको भी हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेक श्योर वीडियो का एक भी पार्ट आप स्किप मत करना, वीडियो लंबी होगी इसलिए आप वीडियो को 1.5x की स्पीड पर देख सकते हैं, लेकिन स्किप बिल्कुल मत करना। बाकी वीडियो पसंद आए, वीडियो से अगर आपको वैल्यू मिले तो डेफिनेटली लाइक कर दीजिए, और इस चैनल पर हमें जल्द से जल्द 50 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने हैं तो मेक श्योर सब्सक्राइब का बटन भी आप क्लिक कर दीजिए। चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। ओके, तो सबसे पहला सवाल यहाँ पर यह आएगा कि आखिरकार सोनी के टीवीज बाय करना आ, सही है या फिर नहीं। I think इसका आंसर मुझे देने की जरूरत नहीं है, because Soni एक ऐसा ब्रांड है कि इसके नाम के साथ ट्रस्ट, क्वालिटी, ये सब कुछ जो है वो मतलब जुड़ के आता है। अगर किसी प्रोडक्ट पर सोनी की ब्रांडिंग है तो इतना अंडरस्टूड है कि उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होगी, उसकी लाइफ काफ़ी अच्छी होगी एंड आफ्टर सेल सर्विस भी आपको डेफिनेटली अच्छी मिलेगी। तो सोनी की ब्रांड वैल्यू काफ़ी अच्छी है। इनफैक्ट अगर बात करी जाए टीवीज़ में तो Sony is like Apple of smart TVs. इनकी टीवीज़ महंगे होते हैं थोड़े से एंड जो प्रोडक्ट आपको मिलता है वो काफ़ी प्रीमियम होता है। इनफैक्ट इनकी जो पिक्चर प्रोसेसिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है। सो येस, जो आंसर है सोनी के टीवीज़ बाय करना वर्थ है। अगर आपका बजट अच्छा है और आप एक Premium Brands की टीवी लेना चाहते हैं जिनमें जिसमें क्वालिटी अच्छी हो और जो कि आपका साथ लंबे समय तक दे with good after sale service, then definitely आपको सोनी जैसे ब्रांड को चूज करना चाहिए। ओके, सो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले 32 इंच से शुरू करता हूँ, फिर एक एक करके हम जो है इंक्रीज करेंगे, तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं सोनी की सबसे सस्ती टीवी की। टीवीज तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से जो सबसे सस्ती टीवी जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं वो है Sony W6103। इस टीवी की कीमत इस समय 25,000 रुपीस चल रही है। यूजुअली ये 27,000 रुपीस के आसपास देखने मिलती है। इस टीवी की बात करी जाए तो 32 इंच की एच डी रेडी टीवी है। इस टीवी में आपको आईपीएस पैनल मिलता है, 20 वॉट के स्पीकर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। टीवी की picture quality and audio quality काफी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी सोनी टीवीज में अच्छी आपको मिलती है, तो वहां पर कोई भी डाउट वाली बात नहीं है। ओके, इसमें आपको लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है, वॉइस असिस्टेंट नहीं होगा, ब्लूटूथ का मतलब ब्लूटूथ रिमोट नहीं है, नॉर्मल आईआर रिमोट मिलता है। कुछ ऐप्स का सपोर्ट मिल जाएंगे लाइक नेटफ्लिक्स वगैरह, यूट्यूब वगैरह आप इसमें एंजॉय कर सकते हो।
सो, ये टीवी किन को लेना चाहिए? देखिए, अगर आप एक 32 इंच टीवी लेना चाहते हैं और आपका मोस्ट ऑफ द यूसेज जो है वो डीटीएच का है, आप सेटअप बॉक्स के कंटेंट ज़्यादा देखते हो और कभी कभार आपका मन किया तो आप ऑनलाइन कंटेंट भी देखना चाहते हो, देन उस केस में ये टीवी मैं आपको रिकमेंड करूंगा। मेरे हिसाब से ये बहुत ही परफेक्ट ऑप्शन है इस प्राइस रेंज में। और ये टीवी लेटेस्ट है, ऐसा नहीं कि ये पुराना मॉडल है, ये 2021 में ही लॉन्च किया गया। अगर देखा जाए तो हार्डली वन ईयर भी नहीं हुए होंगे इस टीवी को लॉन्च हुए, तो ये एक लेटेस्ट प्रोडक्ट है। इसके बाद अगर इन केस अगर आपका बजट थोड़ा सा अच्छा है देन उस केस में आप जो है दूसरी टीवी कंसिडर कर सकते हैं जो कि है सोनी W820। ये जो टीवी है ये पिछले वाले का अपग्रेडेड वर्जन है। यहाँ पर भी आपको सब कुछ सेम मिलता है, सिवाय यहाँ पर जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो अब यहाँ पर आपको एंड्रॉइड मिलता है। तो यहाँ पर सर्टिफाइड एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया है with Google voice assistant, Bluetooth remote मिलता है, स्मार्ट रिमोट यहाँ पर आपको मिलता है। सो ये टीवी उनके लिए रिकमेंड करूंगा मैं जो कि ऑनलाइन कंटेंट भी अच्छी तरीके से देखना चाहते हैं। लाइक आप चाहते हैं कि आपको जो है नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो और बाकी सारे जितने भी एंड्रॉयड ऐप्स हैं उनका सपोर्ट मिले, आप अलग अलग ओटीटी प्लेटफॉर्म से कंटेंट एंजॉय करना चाहते हो और आपको एक कंप्लीट स्मार्ट टीवी चाहिए, आप दोनों फीचर्स को यूज़ करना चाहते हो, offline content as well as online content, then उस केस में मेरे हिसाब से काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन रहेगा। यहाँ पर भी आपको आईपीएस पैनल मिलता है, overall picture quality and performance काफ़ी अच्छी देखने मिलती है। इस टीवी की प्राइसिंग की बात करते हैं तो ये जो टीवी है इसकी जो प्राइसिंग है नॉर्मली तीस हज़ार रुपये के आसपास होती है, कुछ कुछ टाइम तो इसकी प्राइसिंग थर्टी वन तक पहुंच गई थी, लेकिन इस समय इसकी प्राइसिंग अमेजॉन पर ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ देखने मिल रही है। और स्पेशल पार्ट कि कैसे आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट पा सकते हैं, तो जब आप टीवी को बाय करने जाएंगे, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बाय नाउ बटन के ऊपर या नीचे आपको कुछ ये ऐसा दिखने मिलेगा जहां पर लिखा होगा कूपन डिस्काउंट और अप्लाई कूपन। आपको जस्ट उस पर क्लिक करना है और आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा। ये से डिस्काउंट जो है वो अमेजॉन पर देखने मिलता है, लेकिन कई बार जो बायर्स हैं वो मिस कर देते हैं और इससे आपके हाथ से एक अच्छा ऑफर निकल जाता है। तो इस टीवी पर टू थाउजेंड का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा बिना किसी कार्ड के, और अगर कार्ड है तो और भी डिस्काउंट आपका हो जाएगा। तो टोटल ये टीवी आपको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में पड़ेगी, मतलब काफ़ी तगड़ी डील है। ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड में मतलब इसकी जो प्राइसिंग है वो सेल में भी 27 तक नहीं गई थी, तो मेरे हिसाब से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ सोनी की इस एंड्रॉइड टीवी के लिए काफ़ी बेहतर डील है मेरे हिसाब से। ओके, बढ़ते हैं यहाँ पर हमारे फोर के टीवीज़ की तरफ। ओके, सोनी के दो ही टीवीज़ जो कि मैं रिकमेंड करूंगा फिलहाल 32 इंच के सेक्शन में। 43 इंच में एक फुल एचडी मॉडल है, लेकिन वो काफ़ी पुराना हो चुका है। In case if you are interested मैं उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर भी प्राइस ड्रॉप है, बट मेरे हिसाब से अभी जो टाइम है अगर आप 43 इंच ले रहे हो तो 4K ले लो तो वो बेहतर रहेगा आपके लिए। ओके, तो सोनी की 4K TV की बात करी जाए तो 4K में सबसे सस्ता ऑप्शन जो है वो है Sony X74। ये भी लेटेस्ट टीवी है, अभी हाल ही में ही लॉन्च करी गई है। इस टीवी की अगर बात करी जाए, इसकी प्राइसिंग जो है वो नॉर्मली 56 57,000 रुपीज़ होती है, लेकिन अभी इस समय राइट now ये टीवी आपको 51,000 रुपीज़ में देखने मिल जाएगी अमेजॉन के ऊपर। इसकी प्राइसिंग पिछले सेल में 52, 53 की थी, लेकिन अभी कोई भी सेल नहीं चल रही है और इसके बावजूद भी यहाँ पर आपको सिर्फ 51 की देखने मिल रही है। मेरे हिसाब से अगर आप एक 43 इंच की टीवी लेना चाहते हो, 4K TV लेना चाहते हो, पचास हज़ार रुपये का बजट है और आप एक प्रीमियम ब्रांड की टीवी लेना चाहते हो, देन डेफिनेटली आप Sony X74 को कंसिडर कर सकते हो। मेरी तरफ से टीवी 100% रिकमेंडेड है एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस वगैरह भी आपको इस टीवी में काफ़ी अच्छी देखने मिलती है। यहाँ पर अगर हम बात करें स्पेशली 4K TVs की, तो बहुत से लोग जो है अपने 4K TV में DTH या फिर सेटअप बॉक्स के कंटेंट देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि जो DTH में काफ़ी सारे चैनल्स आते हैं वो स्टिल SD में आते हैं, SD में ब्रॉडकास्ट होते हैं, यानी 480p का आपको रेजोल्यूशन मिलता है और 480p कंटेंट जब आपके 4K TV में प्ले होता है तो आपकी टीवी उसको 4K में अपस्केल करती है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि आपकी टीवी की अपस्केलिंग टेक्नोलॉजी कितनी अच्छी है। तो यहाँ पर अगर सोनी की बात करी जाए तो मेरे हिसाब से मार्केट में जितने भी टीवीज इस समय अवेलेबल है, सबसे अच्छी अपस्केलिंग टेक्नोलॉजी मुझे सोनी की टीवीज में देखने मिलती है। तो S D channels, even H D channels जो है वो सोनी की टीवीज में 4K में काफ़ी अच्छी तरीके से अपस्केल होते हैं और आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने मिलता है। सो नो मैटर कि आप OTT content देखेंगे या फिर SD channels देखेंगे, दोनों ही केसेस में आपको सोनी की टीवीज में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने मिलने वाली है। सो that's why Sony जो है वो फर्स्ट चॉइस होनी चाहिए अगर आप प्रीमियम ब्रांड की टीवी ले रहे हो। ओके, सो 43 इंच लेना चाहते हो तो X74 ले सकते हो। इन केस 55 इंच लेना है देन अगली जो टीवी मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है Sony X80AJ। यहाँ पर दो मॉडल्स आते हैं, Sony X80J और AJ। दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर हैं, ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं देखने मिलता, लेकिन प्राइस में डिफरेंस है। लाइक इसका जो X80AJ वाला जो है वो आपको 76,000 का मिलता है और जो X80J 55 inch वाला है वो लगभग आपको 86 तक का मिलता है। तो प्राइस डिफरेंस दस हज़ार रुपये का है, लेकिन एक्चुअल टीवी में आपको उतना मेजर डिफरेंस नहीं मिलता है। तो मेरे हिसाब से अगर आप एक सोनी की 55 इंच टीवी लेना चाहते हो जो कि लेटेस्ट हो एंड काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ आती हो, देन उस केस में आपको जो है Sony X80AJ 55 inch consider करना चाहिए सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस पॉइंट में। इसकी प्राइसिंग भी ड्रॉप हुई है, सेल में आपको इससे भी कम प्राइस इस टीवी पर देखने मिल जाता है, बट सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में भी ये टीवी लेना वर्थ रहेगा मेरे हिसाब से। बढ़ते हैं यहाँ पर हमारे नेक्स्ट टीवी की तरफ। अगर आपका बजट 1 लाख का है और आप 1 लाख में बहुत ही तगड़ी टीवी लेना चाहते हैं जिसमें आप पी एस फाइव के थ्रू गेमिंग वगैरह भी कर सके और आपको काफ़ी तगड़ी पिक्चर क्वालिटी मिले, देन उस केस में आपको Sony X85J लेना चाहिए। इसमें आपको जो है वी ए पैनल मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, Dolby Vision, Dolby Atmos support यहाँ पर मिल जाता है और इस टीवी में जो ब्राइटनेस है वो 500 टू 600 निट्स के आसपास देखने मिलती है। तो ओवरऑल जो एच डी आर परफॉर्मेंस होने वाली है वो भी इस टीवी में काफ़ी अच्छी होगी। सो, आप इस टीवी को कंसिडर कर सकते हैं। इसकी प्राइसिंग नॉर्मली 1,10,000 के आसपास हुआ करती थी, लेकिन अब इसकी प्राइसिंग जो है वो सिर्फ 95,000 रुपीज़ है। 95,000 रुपीज़ है मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी डील है, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। उसकी प्राइसिंग भी अभी ड्रॉप हुई है। इसके बाद अगर आपका बजट 1 लाख का है अगेन, लेकिन आप जो है 65 इंच की टीवी लेना चाहते हैं मैसिव स्क्रीन साइज के साथ, देन उस केस में Sony X80AJ पर काफ़ी अच्छा डील मिल रहा है। इसका जो 65 इंच वाला वेरिएंट है जो कि 1,10,000 रुपीज़ तक देखने मिलता था, वो इस सेल में आपको, सेल नहीं चल रही है, नॉर्मल सेल है, सेल नहीं मतलब नॉर्मली चल रहा है, मैं बार बार सेल क्यों बोल रहा पता नहीं। ओके, तो अभी इसकी प्राइसिंग अमेजॉन के ऊपर 1 लाख है, लेकिन आपको यहाँ पर 2000 रुपीज़ का एडिशनल कूपन डिस्काउंट मिल रहा है। तो इसकी जो प्राइसिंग है वो 98,000 रुपीज़ जो आती है। मेरे हिसाब से 98,000 रुपीज़ में Sony X80AJ 65 inch के स्क्रीन साइज के साथ में बहुत ही अच्छी डील है। डेफिनेटली आपको ये डील बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए। एंड सोनी टीवीज में आपको पिक्चर क्वालिटी वगैरह अच्छी देखने मिल जाती है तो उससे आपको शिकायत बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। तो ये है सोनी के कुछ बेस्ट टीवीज जो कि अच्छे हैं। Picture quality, audio quality, performance, operating system, ये सब चीज़ें आपको इनमें अच्छी देखने मिलती है। साथ साथ इन पर आपको काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप भी देखने मिल रहा है। इन केस अगर आपका बजट और भी है, लाइक वन लाख के ऊपर का बजट है और आप उस रेंज में कोई और टीवी ढूंढ रहे हो, देन कमेंट बॉक्स में मुझे आप अपनी रिक्वायरमेंट और आपका बजट बताइए, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में मैंने मोस्टली वन लाख के बजट के अंदर आने वाले सभी टीवीज को कवर किया है। अगर आपका बजट उससे ज़्यादा है तो आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा बेस्ट ऑप्शन इस रेंज में अवेलेबल है आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। बाय द वे, यहाँ पर इन टीवीज़ के प्राइस ड्रॉप हुए हैं तो इसके पीछे रीज़न भी है। रीज़न ये है कि ये जो टीवीज़ थे ये पिछले साल के मॉडल हैं। पिछले साल मतलब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है उनको, I think eight to nine months ही हुए हैं इन टीवीज़ को लॉन्च हुए ओवरऑल देखा जाए, और अभी चल रहा है 2022, तो सोनी के 2022 के लेटेस्ट मॉडल्स मार्केट में आने वाले हैं और इस वजह से जो प्रीवियस मॉडल्स हैं इनकी प्राइसिंग जो है वो अब कम हो रही है। अब यहाँ पर आपका सवाल भी आएगा कि प्राइसिंग यहाँ पर ड्रॉप हो रही है, नए मॉडल्स आ रहे हैं, तो क्या हमें नए मॉडल्स का वेट करना चाहिए? देखिए, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। नए मॉडल्स आने में अभी थोड़ा टाइम है, तीन से चार महीने तक का टाइम लग सकता है, और अगर न्यू मॉडल्स आएंगे तो उनकी प्राइस जो है वो इनसे हाई रहने वाली है। और एक चीज़ जो है मैंने पिछले कई सालों में नोटिस करी है कि सोनी और सैमसंग या फिर इवन एलजी की बात कर लें, इनका जो बजट सेक्शन की टीवीज़ होती हैं, लाइक वन लाख के अंडर के जितने भी टीवीज़ होते हैं, इनके न्यूअर वर्जन में बहुत बड़ा मेजर अपग्रेड नहीं देखने मिलता है। और इवन सैमसंग और मैं एलजी की बात करूँ तो इन्होंने अपग्रेड करने के बजाय जो है कुछ चीज़ें जो है वो डाउनग्रेड कर दी है। सो आई डोंट थिंक कि आपको इस पर्टिकुलर रेंज में वन लाख की रेंज में बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस देखने मिलेगा। Still if you are interested, आपका बजट है, आप वेट कर सकते हो तो आप वेट कीजिए, लेकिन मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा डील इस समय मिल रहा है और ये टाइम आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। सभी टीवीज़ की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इन केस अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स के थ्रू, या फिर मेरे इंस्टा आईडी पे भी आप मुझे डीएम कर सकते हैं। मैं आप सभी के लिए हमेशा अवेलेबल हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड हाँ, फिफ्टी के का टारगेट हमारा है तो प्लीज सब्सक्राइब करते हुए जाना। चलिए वीडियो को खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, सायोनारा।